PCS current news में अभी की खबर है periyar जयंती। आज 17 सितंबर को e v ramasamy यानी periyar की जयंती है। बता दें कि tamilnadu Sarkar इनके सम्मान में इस दिन को samajik nyay diwas के रूप में मनाती है। इस दिन को मनाने का उद्देश्य उनके द्वारा किए गए सामाजिक सुधारों और सामाजिक न्याय की दिशा में किए गए कार्यों को याद करना और उनके विचारों को आगे बढ़ाना है। तो आइए अब जानते हैं periyar के बारे में। इनका जन्म 17 सितंबर अठारह को तमिलनाडु के ईरोड में हुआ था। इनका पूरा नाम इरोड वेंकटप्पा रामासामी यानी e v ramasamy है। उन्होंने 1925 में atmasmman aandolan की स्थापना की। इस आंदोलन का उद्देश्य जाति प्रथा, अंधविश्वास और सामाजिक भेदभाव का विरोध करना था। यह आंदोलन दक्षिण भारत में सामाजिक सुधारों के लिए एक महत्वपूर्ण शक्ति बन गया था। periyar ने जाति व्यवस्था और विचारधारा का कड़ा विरोध किया था। वे जातिगत भेदभाव को समाप्त करने और समाज में समानता स्थापित करने के पक्षधर थे। इन्होंने महिला अधिकारों और लैंगिक समानता पर भी जोर दिया। इन्होंने महिला शिक्षा, विधवा पुनर्विवाह और महिला स्वतंत्रता के लिए काम किया। periyar ने धार्मिक अंधविश्वास और पाखंड का विरोध किया और तर्कवाद को प्रोत्साहित किया। इन्होंने dravid andolan को आगे बढ़ाया, जो दक्षिण भारतीय द्रविड़ संस्कृति को बढ़ावा देने पर केंद्रित था। इनका निधन 24 दिसंबर 1973 को हुआ, लेकिन उनके विचार और शिक्षाएं आज भी समाज सुधार और सामाजिक न्याय के आंदोलन में प्रेरणा का स्रोत बनी हुई हैं। इन्होंने कई पुस्तकें और लेख लिखे जिनमें इन्होंने सामाजिक मुद्दों, तर्कवाद और सामाजिक सुधार के अपने विचार प्रस्तुत किए। तो आइए अंत में नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। periyar द्वारा स्थापित atmasmman aandolan का मुख्य उद्देश्य क्या था? विकल्प ए जातिगत भेदभाव का विरोध, विकल्प बी स्वतंत्रता संग्राम, विकल्प सी औद्योगिक विकास या विकल्प डी विदेशी शासन का समर्थन। तो इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।